गड़ा एमसी फ्रेंट वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल आज मैं आपको एक ऐसे प्रड़क्त की नौलेज देने जा रही हूं जो हमारे रोज मर्रा में एक बहुत ही महतपून प्रड़क्त है जो हम सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले हम हम जरूर करते हैं तो गैस उस प्रड़क्त का नाम है सो फ्रेंट उस एक ऐसा प्रड़क्त जो हम डिली में हंप 수도 किया जावक्त है व्यसार मोछ को हम आपको कुछ मुस्छ कुछ इंब और तिब करऊंगो उस प्रड़क्ट का मैंने दो कप में सेम क्वांटिटी में पानी भरके रखा तो गाइस दोनों में मैंने बीटाडी गाइस बीटाडी को डाला बीटाडी निक हाई केमिकल है और एक स्लो पोईजन है जो धीरे-धीरे हमारी बॉड़ी में जाकर केमिकल इतना फैला देता है इतना फैलने दीरे कि हमारी बॉड़ी पूरी नश्ट हो जाती है तो गाइस मैंने दोनों ग्लास में बीटाडी मिक्स की बीटाडीन हमारी बोडी के लिए इतना हानी का रख क्या आप में से कोई जानता है कि बीटाडीन बनता किस चीज से है गाइस हल्दी से हल्दी को केमिकल के साथ मिक्स करके इसको ऐसा एक टेक्स्चर बना दिया जाता है जो चोट पर लगाकर हम चोट सही करते हैं बट यह हमारी बोडी के लिए बहुत जादा हानी का रख है तो गाइस दोनों कप में मैंने बीटाडीन डाली और दोनों कप का पानी चेंज हो गया रेड वाइड प्यॉर ट्रांस्पेरन कलर का पानी रेड कलर में चेंज हो गया क्योंकि केमिकल एक साथ जैसे अब अगर आप कोई भी टूथपेस चेक भी करें उसके बैक साइड पर लिखा होता है कि 6 साल से कम की हुमर के बच्चे को यह टूथपेस ना दे वह इसलिए लिखा होता है क्योंकि टूथपेस में कैसा केमिकल पाया जाता है जो बच्चों के लिए और बुड़ों के लिए और किसी भी एज के व्यक्ति के लिए हानिकारक होता है और वह केमिकल हमारी हमारे बॉड़ी में कैंसर का खत्रा उत्पन कर सकते हैं सो गाई आज मैं चेक करूंगी कि हम कौन सी यह मैंने मार्किट की टूथ पेस ली है जो आप लोग रोज मर्रा में अपनी जिल्दगी में यूज करते हैं एक तरफ मैंने मार्किट के टूथ पेस ली और दूसरी दरफ मैंने I.M.C की टेंटी केर यूज की अब देखते हैं किसका कलर चेंज होता है बीटा डीन को कौन सी टूथ पेस साफ करती है जिसका कलर चेंज होके वाइट होगा मतलब वो प्यॉर है क्यूंकि उस तूथ पेस ने बॉड़ी से सारे केमिकल स्टॉप्स को बाहर निकाल दिया माइटियर फ्रेंड्स दोनों में मैंने सेम क्वांटिटी में तूथ पेस डाली सो गाइज लेट सी कि किसका कलर चेंज होता है आप लोग इसका कलर देख सकते हो कि इन दोनों में से आपको ज़्यादा साफ कौन सी चीज लगती है और इस इस ग्लास में मैंने डाली थी आप लोगों में कोई भी केमिकल कोई भी केमिकल है आपकी टूथ पेस उसको साफ करेगी यह बात तो पता नहीं पर और ज़्यादा केमिकल जरूर डालेगी इस बात को जरूर चेक कीजिए आपके घर में जौन सी टूथ पेस्ट है उसमें बीटा डीन डालके चेक जरूर करना कि क्या रिजल्ट आता है और अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए चस्ते महंगे के चक्कर भी बिल्कुल नज जाईए अपने घर में आयूरवेदिक और इं यूसफुल लगाओ तो इस वीडियो को लाइफ शेर और कमेंट करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे आने वाली कोई भी यूसफुल वीडियो को देखने के लिए माइडिया फ्रेंड इसी के साथ थैंक यू सो मच